नमस्ते फ्रेंड्स, मेरा नाम लक्ष्मीकांत है और आज हम शुरू में देखेंगे सेक्शन 8 कंपनी रजिस्टर करने के लिए Maharashtra में कितनी खर्चा आता है या फिर कितनी कॉस्ट हमें लगती है। ये जो खर्चे हम देख रहे हैं ये प्योर कॉस्ट देख रहे हैं, मतलब गवर्नमेंट की जो फीस है या फिर जो Digital Signature बनाने के लिए जो खर्चा लगता है वो सिर्फ हम खर्चे यहाँ पे देख रहे हैं, किसी प्रोफेशनल का प्रॉफिट हम यहाँ पे ऐड नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो देखिए, जब भी आप कोई भी कंपनी रजिस्टर करते हैं तो आपको पहले डिसाइड करना होता है कि उसके लिए नाम क्या रखें, और जब आप एक बार डिसाइड करते हैं कि नाम क्या रखना है तो आपको अप्लाई करना होता है नेम रिजर्वेशन के लिए। जब आप अप्लाई करते हैं नेम रिजर्वेशन के लिए तो वहाँ पे जो फीस लगती है गवर्नमेंट की वो लगती है वन थाउजेंड रुपीज़। कितनी लगती है? वन थाउजेंड रुपीज़। और इसमें आप दो नाम दे सकते हैं स्टार्टिंग में, अगर वो दोनों नाम रिजेक्ट हो जाते हैं तो फिर से आप दो नाम दे सकते हैं। तो इस तरह से आप एक हज़ार रुपये में चार नाम आप दे सकते हैं। उसके बाद है, एक बार नेम अप्रूवल हो गया या फिर जब आप फॉर्म भरते हैं पूरा स्पाइस प्लस पार्ट बी का और अपलोड करते हैं तो वहाँ पे आपको कुछ सर्टन पेमेंट करना होता है Stamp Duty का, AOA का और MOA का, जो टोटल मिला के सौ रुपये उसकी फ़ीस है। उसके बाद पैन टैन की भी फ़ीस आपको देनी होती है, पैन कार्ड TAN कार्ड के, क्योंकि जब आपका रजिस्ट्रेशन हो जाता है तो सारा ये PAN card, TAN card, DIN number, ये सारा आपका ईमेल आईडी पर आ जाता है। तो पैन टैन की फीस वन थर्टी वन, एक सौ इकतीस रुपये भी आपको देना होता है। और कंपनी रजिस्टर करने के लिए आपको तो पता है कि कम से कम दो आदमी लगते हैं और दो आदमी का Digital Signature निकालने के लिए दो हज़ार रुपये खर्चा आता है। एक Digital Signature निकालने के लिए एक हज़ार रुपये, उससे कम भी लगता होगा, लेकिन मैं यहाँ पे मान के चल रहा हूँ कि एक हज़ार रुपये लगेगा। तो इस तरह से दो Digital Signature के लिए दो हज़ार लग गए। तो टोटल जो हमारी कॉस्ट आ रही है वो आ रही है तीन हज़ार दो सौ इकतीस रुपये Maharashtra में ये खर्चा आता है। अगर आपको सेक्शन 8 कंपनी का रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं ये सीखना है तो मैंने इसके ऊपर पूरा टोटल वीडियो बनाया है स्टेप बाय स्टेप। अगर आप देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं, उसकी एक मिनिमम फीस है, वो मैंने कोर्स ही ऐसा डिफाइन किया है कि आप सीख सकते हैं, ठीक है। अगर आपको रेडीमेड ड्राफ्ट चाहिए सेक्शन 8 कंपनी रजिस्टर करने के लिए तो वो भी मेरे पास अवेलेबल है, मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे। देखिए, अगर आप रजिस्टर करना चाहते हैं तो आपको AOA लगता है, तो AOA भी है मेरे पास। दूसरा लगता है D R two consent letter, जो भी पर्सन डायरेक्टर बनना चाहता है उसके, उसका डी आर टू में कंसेंट देना होता है। फिर लगता है I N C fifteen, I N C fourteen, ये दोनों आपको वहाँ पे सबमिट करने होते हैं। अगर आपकी कंपनी में जो डायरेक्टर है वो ऑलरेडी किसी और एक कंपनी में डायरेक्टर है तो इंटरेस्ट इन अदर एंटिटीज़ देना होता है, MOA मेन ऑब्जेक्ट देना होता है आपको वहाँ पे, एन ओ सी लेटर लगता है। फिर लगता है subscriber sheet for AOA, MOA और पी एफ सिग्नेचर। तो इस तरह से सारे ड्राफ्ट्स रेडीमेड अगर आपको चाहिए तो मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। उसकी छः सौ रुपये फ़ीस है, सिक्स हंड्रेड अगर चाहिए तो, नहीं चाहिए तो ऑनलाइन तो आपको मिल ही जाएगा। आशा करता हूँ कि आपको ब्रीफ में आइडिया आ गया है कि सेक्शन एट कंपनी रजिस्टर करने के लिए कितना खर्चा आता है। बहुत सारे लोगों की और एक भी क्वेरी रहती है कि सर हम अप्लाई कहाँ पे करें अगर हमें कंपनी रजिस्टर करनी है, तो आपको आना है मिनिस्ट्री ऑफ कॉरपोरेट अफेयर्स, इस वेबसाइट के ऊपर आना होता है आपको। यहाँ पे आपको अकाउंट क्रिएट करना होता है, साइन इन साइन अप करके। फिर यहाँ पे अकाउंट क्रिएट करने के बाद आप यहाँ पे वी टू में जा सकते हैं, V two log in for V two filing. यहाँ पे जाने के बाद आप नेम के लिए अप्लाई कर सकते हैं और सारा प्रोसेस जो है अप्लाई अलग-अलग फॉर्म भरने को फॉर्म भर के फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। ठीक है, कहीं भी दिक्कत आ रही है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, आंसर देने की कोशिश करूँगा। धन्यवाद।